नमस्कार, Navyug Pragati, Navyug school educational YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। मैं नवयुग विद्यालय लक्ष्मीबाई नगर के संस्कृत अध्यापिका सुदेश चौहान हूँ। आज हम कक्षा सप्तमी विषय Sanskrit vyakaran के अंतर्गत उपपद vibhakti के विषय में जानेंगे। उद्देश्य: छात्रों में Sanskrit भाषा के प्रति रुचि विकसित करना, Sanskrit vyakaran के नियमों की जानकारी देना, Sanskrit में सरल वाक्य लिखने की क्षमता विकसित करना। उपपद vibhakti जानने से पहले हम vibhakti समझेंगे कि vibhakti कितने प्रकार की होती है। Vibhakti दो प्रकार की होती है। कारक vibhakti, जो विभक्तियां कारक चिन्ह के अनुसार लगती है। उपपद vibhakti, जो vibhakti किसी विशेष शब्द या धातु के आ जाने पर लगती है। कारक vibhakti, छात्रः विद्यालयं गच्छति, वृक्षात् पत्राणि पतन्ति। उपपद vibhakti, कारक चिन्हों की उपेक्षा करके किन्हीं विशेष पदों के कारण किसी विशेष vibhakti का प्रयोग होता है, उसे उपपद vibhakti कहते हैं। जैसे राम का पुत्र, रामस्य पुत्रः। यहाँ रामस्य पद में षष्ठी vibhakti का प्रयोग किया गया है क्योंकि कारक चिन्ह का लगा हुआ है। राम के साथ रामेण सह, यहाँ कारक चिन्ह के होने के बावजूद रामेण पद में तृतीया vibhakti का प्रयोग किया गया है क्योंकि यहाँ सह का प्रयोग किया गया है और सह के साथ तृतीया vibhakti का प्रयोग किया जाता है। दूसरे शब्दों में सह की उपपद vibhakti तृतीया है। अब हम उपपद vibhakti के कुछ नियम जानेंगे जो हमारे पाठ्यक्रम में निर्धारित है। पहला, परितः चारों ओर, द्वितीय vibhakti लगती है। कृष्णम परितः गोपिका, कृष्ण के चारों ओर गोपिका हैं। लंकाम परितः समुद्रः, लंका के चारों ओर समुद्र है। ग्रामम परितः क्षेत्राणि, गांव के चारों ओर खेत हैं। उभयता, दोनों ओर, द्वितीय vibhakti लगती है इसमें भी। मार्गम उभयतः वृक्षा, मार्ग के दोनों ओर पेड़ हैं। सीताम उभयतः लवकुशो, सीता के दोनों ओर लव कुश हैं। नदीम उभयतः गृहाणि सन्ति, नदी के दोनों ओर घर हैं। तृतीय vibhakti सह साथ। सीता रामेण सह वनम गच्छति, सीता राम के साथ वन जाती है। मोहना जनकेन सह क्रीडति, मोहन पिता के साथ खेलता है। मृगः मृगैः सह चरन्ति, हिरन हिरनों के साथ चरते हैं। अलम मत करो, तृतीय vibhakti। अलम विवादेन, झगड़ा मत करो। अलम चिंतया, चिंता मत करो। अलम कोलाहलेन, शोर मत करो। नमः नमस्कार, चतुर्थी vibhakti। नमः शिवाय, शिव को नमस्कार है। नमः इंद्राय, इंद्र को नमस्कार है। नमः सूर्याय, सूर्य को नमस्कार। गुरुवे नमः, गुरु को नमस्कार है। दुर्गाय नमः, दुर्गा को नमस्कार है।
बहि पंचमी, गृहात् बहि मा गच्छ, घर से बाहर मत जाओ। मंडूकः कूपात् बहिः न गच्छति, मेंढक कुएँ से बाहर नहीं जाता है। वर्षा काले गृहात् बहिः मा गच्छ, वर्षा काल में घर से बाहर मत जाओ। संसद भवनात् बहिः जन सम्मर्दाः, संसद के बाहर भीड़ है। पठित अवबोधनम सः अध्ययनार्थम डैश बहिः गच्छति, देशात् देशस्य देशे देशात्। वह अध्ययन के लिए देश से बाहर जाता है। बहि शब्द के योग में पंचमी vibhakti आती है, इसलिए हमने यहाँ पर देशात लगाया। नमः डैश गणेशम गणेशेन गणेशाय गणेशाय, क्योंकि नमः शब्द के योग में चतुर्थी vibhakti आती है। डैश परितः छात्रा तिष्ठन्ति, आचार्यम आचार्यस्य आचार्ये आचार्यम, क्योंकि परितः शब्द के योग में द्वितीय vibhakti लगती है। अलम डैश गर्वम गर्वेण गर्वस्य गर्वेण, गर्व अर्थात घमंड मत करो। डैश सह याति कौमुदी, चंद्रेण चंद्राय चंद्रे चंद्रेण, क्योंकि सह शब्द के योग में तृतीय vibhakti लगती है। धन्यवाद।